भी कक्षा दसवीं के छात्र और आपका भी 2024 में बोर्ड एग्जाम है, आपका भी सपना है कि भाई हिंदी में आपको पूरा का पूरा नंबर मिले। आप चाहते हैं कि हिंदी में आपको बढ़िया से बढ़िया नंबर मिले तो इस वीडियो लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद से आपको हिंदी में सत्तर में सत्तर नंबर मिल सकता है। सामने आ गया है बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए वायरल मॉडल पेपर आ गया और ये जो पेपर है बोर्ड द्वारा जारी किया गया तो इंपॉर्टेंट पेपर है और बिल्कुल यहाँ पे टेंशन फ्री रही है। हंड्रेड परसेंट क्या होगा, ऐसा ही पेपर आएगा तो बिल्कुल वायरल मॉडल पेपर है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। मैं बता दूं कि इस वीडियो की सबसे बड़ी क्वालिटी यह है कि यहाँ पे मैं पूरा सोल्यूशन आपको कराऊंगा। कोई भी प्रश्न हो, चाहे संदर्भ लिखना हो, प्रसंग लिखना हो, प्रार्थना पत्र लिखना हो, निबंध लिखना हो, सब कुछ आपको सॉल्व कराने वाला हूँ। यहाँ पे आपको सत्तर नंबर का पेपर मैं आपको कराने वाला हूँ। जो स्टूडेंट क्या करेंगे, इस वीडियो को स्किप करेंगे, हो सकता है बोर्ड एग्जाम में ये प्रश्न आ जाए और आपका नंबर कम हो जाएगा। तो आपको अगर बढ़िया नंबर पाना है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए स्टूडेंट इस वीडियो को स्टार्ट। जब आप पेपर देने जाएंगे तो आपको कुछ निर्देश दिया जाएगा जिन्हें क्या करना आपको पढ़ लेना है।
देखिए करते हैं।
यहाँ पे बता रहा है कि जो समय रहेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट होगा, ये सभी को पता है। पंद्रह मिनट आपको पेपर पढ़ना है। यहाँ पे बता रहा है जो पेपर होगा ये दो खंडों में विभाजित होगा और ब में विभाजित होगा। अ में आपको बीस बहुविकल्पी प्रश्न मिलेंगे जिनका उत्तर आपको ओएमआर सीट पे देना है। तो ये सारी चीजें आप लोग पढ़ लीजिएगा। डायरेक्ट हम आपको लेके चलते हैं। यहाँ पे खंड अ पे बीस नंबर का प्रश्न आपका आएगा, एक एक नंबर का ये प्रश्न रहेगा। तो यहाँ पे बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे। तो जैसे यहाँ पे देख सकते हैं वायरल मॉडल पेपर का जो पहला प्रश्न दिया गया है कि बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक है। प्रश्न है कि बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक है। पहला आपको दिया गया भारतेंदु युग, दूसरा दिया गया द्विवेदी युग, तीसरा आपको दिया गया शुक्ल युग और चौथा आपको दिया गया शुक्लांतर युग। तो यहाँ पे मैं बता दूं कि यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका बी वाला हो जाएगा। बाबू गुलाब राय क्या है, द्विवेदी युग के लेखक है। बहुत सारे किताबों में शुक्ल युग भी दिया गया है, तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा। फिलहाल मेरे अनुसार जो आंसर होगा द्विवेदी युग होगा। अगर आपको गलत लगेगा, आपको लगता है कि शुक्ल युग होगा, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। दूसरा प्रश्न देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है वायरल मॉडल पेपर का प्रश्न कह रहा है कि चिंतामणि किस विधा की रचना है। आपको बताना है जो चिंतामणि रचना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल की रचना है, ये किस विधा में लिखी गई है। निबंध विधा में है, कविता में है, नाटक में है कि कहानी में है। तो आप सभी को याद रखना है कि जो चिंतामणि है वो एक प्रकार का क्या है, निबंध है। तो ए वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे तीन नंबर का प्रश्न भी काफी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न दिया गया है कि गबन किसकी रचना है। आपको बताना है जो गबन है वो किसकी रचना है। मुंशी प्रेमचंद की रचना है, जयशंकर प्रसाद की रचना है, निराला की रचना है या हरिकृष्ण प्रेमी की रचना है। तो आपको याद रखना है कि इसका करेक्ट ऑप्शन ए वाला हो जाएगा, यानी गबन जो है मुंशी प्रेमचंद की रचना है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे देख सकते हैं चार नंबर का प्रश्न दिया गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इस प्रश्न को याद रखिएगा, हर बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि शुक्ल युग की समय अवधि है। आपको बताना है कि जो शुक्ल युग कब से कब तक माना जाता है। पहला वाला ऑप्शन आपको दिया गया 1936 से 1943 तक, दूसरा दिया गया 1919 से 1938 तक, तीसरा आपको दिया गया है 1900 से 1918 तक और चौथा आपको दिया गया उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपको याद रखना है जो शुक्ल युग का समय अवधि आपका है 1919 से 1938 में आता है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पे आपको पांच नंबर का दिखाई दे रहा है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिया गया है। पहला में आपको जीवनी है, दूसरा में आत्मकथा है, तीसरा में भेंट वार्ता है और चौथा में रेखा चित्र है। तो याद रखना है कि इसका करेक्ट ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नीड़ का निर्माण फिर क्या है, एक प्रकार की आत्मकथा है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। जहां तक मुझे पता है कि आपको ये पांचों प्रश्न समझ में आ गया होगा। अगर ये पांचों प्रश्न समझ में आ गया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देंगे। यदि चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, चूंकि एकमात्र चैनल है जो आपको डेली फ्री लाइव क्लास के माध्यम से क्या करता है, बोर्ड एग्जाम की तैयारी कराता है, सभी विषय का वायरल पेपर, मॉडल पेपर का क्या करता है, सोल्यूशन भी कराता है। तो चलिए आपको कराता है नेक्स्ट प्रश्न। आपको छह नंबर का जो प्रश्न दिया गया है कि प्रिय प्रवास किस युग की रचना है। आपको बताना है कि जो प्रिय प्रवास रचना है वो किस युग की रचना है। तो आपको चार विकल्प दिया है, तो चलिए चारों विकल्पों को दिखा देते हैं। पहला ऑप्शन आपको दिया गया है द्विवेदी युग, दूसरा आपको दिया गया है भारतेंदु युग, तीसरा आपको दिया गया प्रगतिवादी युग, चौथा आपको दिया गया है छायावादी युग। तो आपको याद रखना है जो प्रिय प्रवास आपका क्या है, द्विवेदी युग की रचना है। तो ए वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे देख सकते हैं सात नंबर का प्रश्न आपको दिया गया, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है कि मधुशाला किसकी रचना। आपको बताना है जो मोस्ट फेमस हमारी रचना मधुशाला है वो किसके द्वारा रचा गया है। रामधारी सिंह दिनकर की रचना है, हरिऔध की रचना है, हरिवंश राय बच्चन की रचना है या सुमित्रा नंदन पंत की रचना है। तो आप सभी को याद रखना है कि मधुशाला क्या है, हरिवंश राय बच्चन की रचना है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए आपके सामने आठ नंबर का प्रश्न भी दिखाई दे रहा होगा, भारत भारती किसकी रचना है। आपको बताना है कि भारत भारती किसकी रचना है। सियाराम शरण गुप्त की है, मैथिली शरण गुप्त की है, जयशंकर प्रसाद की है या महादेवी वर्मा की है। तो ये भी तो ये भी प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, तो आपको याद रखना है भारत भारती क्या है, मैथिली शरण गुप्त की रचना है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आपके सामने नौ नंबर का प्रश्न भी दिखाई दे रहा होगा, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार इस प्रश्न को पूछा गया है। प्रश्न कह रहा है कि भैया आधुनिक काल का समय कब से कब तक माना जाता है। तो पहला ऑप्शन दिया गया अठारह से अब तक, दूसरा आपको दिया गया सोलह से अठारह तक, तीसरा आपको दिया गया 1918 से 1936 तक और चौथा आपको दिया गया 1936 से 1943 तक। तो आप याद रखिएगा आधुनिक काल की बात किया जा रहा है, तो आधुनिक काल का मतलब क्या है, जो इस समय काल चल रहा है। तो यहाँ पे देखिएगा इस समय चल रहा है, इसका मतलब है कि हमारा ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे हो जाएगा 1843 से अब तक, जो समय चल रहा है वो आधुनिक काल चल रहा है, तो आधुनिक काल चल रहा है यानी अब तक, तो यहाँ पे किसी में अब तक नहीं है, तो हमारा पहला वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए दस नंबर का प्रश्न भी आपको दिखाई दे रहा होगा। प्रश्न कह रहा है कि मतीराम किस युग के कवि है। यह भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपको बताना है कि जो मतीराम है एक कवि है, वो किस युग के हैं, आधुनिक काल के हैं, आदिकाल के हैं, भक्ति काल के हैं या रीति काल के हैं। तो आपको याद रखना है कि ये जो मतीराम जी है ना, ये क्या है हमारा रीति काल के कवि हैं। तो डी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे पांच प्रश्न आपको हिंदी गद्य के इतिहास से मिलेंगे और पांच प्रश्न क्या हो गए, हिंदी पद्य के इतिहास से मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको दस प्रश्न मैंने करा दिया, आपको मैंने हिंदी गद्य के इतिहास से प्रश्न करा दिया और हिंदी पद्य के इतिहास से करा दिया। इसके बाद से आपको व्याकरण के प्रश्न मिलेंगे जो काफी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तभी आपको सारी चीजें समझ में आएगा और आपको बढ़िया से बढ़िया नंबर हिंदी में मिलेगा। यहाँ पे आपको ग्यारह नंबर का प्रश्न दिखाई दे रहा होगा, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो प्रश्न कह रहा है कि हास्य रस का अस्थायी भाव है। आपको बताना है कि भैया हास्य रस का अस्थायी भाव क्या होता है, शोक होता है, रति होता है, हास होता है या निर्वेद होता है। तो आपको याद रखना है कि हास्य रस का अस्थायी भाव क्या होता है, आपका हास्य होता है, तो सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिएगा बोर्ड एग्जाम में या तो हास्य रस का स्थायी भाव पूछ सकता है या आपसे करुण रस का स्थायी भाव पूछ सकता है। तो हास्य रस का स्थायी भाव हास्य होता है और करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है। तो आपको याद रखना है दोनों में से कोई एक हंड्रेड परसेंट क्या होता है बोर्ड एग्जाम में आता है। यहाँ पे देखिए बारह नंबर का प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है। प्रश्न क्या है, सोहत ओढ़े पीठ पट श्याम सलोने गात, मानो नीलमणि शैल पर आतप प्रयोग प्रकाश। इन पंक्तियों में बताना है कौन सा अलंकार है, उपमा अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार है, रूपक अलंकार है या श्लेष अलंकार है। तो आपको याद रखना है कि इस पंक्ति में क्या है, उत्प्रेक्षा अलंकार है, तो बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपको दिया गया, देख सकते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है तेरह नंबर का। प्रश्न कह रहा है कि भैया जो रोला छंद होता है उसमें कुल कितने चरण होते हैं, दो चरण होते हैं, चार चरण होते हैं या पांच चरण होते हैं। तो आपको याद रखना है कि यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका चार हो जाएगा। रोला छंद में क्या होते हैं, कुल चार चरण होते हैं, आपको याद रखना है। आपके सामने चौदह नंबर का प्रश्न भी दिखाई दे रहा होगा, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो प्रश्न कह रहा है कि घर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। तो याद रखिएगा आपके सिलेबस में उपसर्ग है, प्रत्यय आपसे नहीं पूछा जाएगा। इसके पहले प्रत्यय पूछा जाता था, लेकिन इस बार क्या होगा, सिर्फ आपसे क्या होगा, उपसर्ग पूछेगा। तो यहाँ पे आ आपका क्या उपसर्ग है, यानी आ होगा, तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए पंद्रह नंबर का प्रश्न आपको दिया गया है कि रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं। आपको बताना है कि रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं। बिल्कुल क्या है, नया चीज जोड़ा गया है। यहाँ पे क्या होगा, सिलेबस के अनुसार ये प्रश्न है, तो आपको याद रखना है कि रचना के आधार पर वाक्य क्या होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं, तो डी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सोलह नंबर का प्रश्न आपको दिया गया है कि भैया आपको बताना है कि पीताम्बर में कौन सा समास है। आपको बताना है कि जो पीताम्बर शब्द है उसमें कौन सा समास है। तो पहला ऑप्शन आपको दिया गया है, देख सकते हैं कर्मधारय, दूसरा आपको दिया गया है द्वंद्व, तीसरा आपको दिया गया है बहुव्रीहि और चौथा दिया गया तत्पुरुष। तो याद रखिएगा यहाँ पे पीताम्बर शब्द में बहुव्रीहि समास है, तो सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपको प्रश्न पूछा गया कि आंसू का तत्सम रूप आपको बताना है, आंसू का आपको तत्सम रूप बताना है। तो चलिए हम चार ऑप्शन आपको दिखाते हैं, लेकिन अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया होगा तो वीडियो को लाइक कर देंगे, यदि चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। चलिए आपके सामने आ गया ऑप्शन, देखिए आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आप याद रखिएगा आंसू का हमारा जो तत्सम रूप होता है अश्रु होता है, तो ये वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए यहाँ पे अगला प्रश्न आपको दिया गया है कि कर्ता वाच्य में किसकी प्रधानता दी जाती है। तो आप लोग इंग्लिश में पढ़े होंगे एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस। तो एक्टिव वॉइस में क्या होता है, कर्ता की प्रधानता दी जाती है, और पैसिव वॉइस में क्या होता है, कर्म की प्रधानता दी जाती है। तो यहाँ पे हमसे पूछा हुआ है कि कर्ता वाच्य में किसकी प्रधानता दी जाती है, तो हम कर्ता की प्रधानता देते हैं, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका ए वाला हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए 19 नंबर का प्रश्न आपसे पूछा हुआ है, अभ्य शब्द में वचन और विभक्ति बताना है। तो यहाँ पे याद रखिएगा आपको यहाँ पे तद और उस्मत को ही याद करना है, चूंकि यही दोनों आपके सिलेबस में। तो यहाँ पे पूछा गया ताभ्य का वचन और विभक्ति बताना है, तो आपको याद रखना है इसका जो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ये चतुर्थ विभक्ति बहुवचन का है, चतुर्थ विभक्ति बहुवचन का, तो डी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे चलिए 20 नंबर का प्रश्न आपको सर्वनाम पे पूछा जाएगा। तो प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से सर्वनाम है, आपको बताना है कि इसमें से कौन सर्वनाम है। तो आप सभी जानते हैं सर्वनाम की परिभाषा सभी लोग पढ़े होंगे, जिसको इंग्लिश में प्रोनाउन कहते हैं, कि जो शब्द संज्ञा के स्थान पे प्रयोग किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। तो यहाँ पे मनुष्य है, बचपन है और यहाँ पे वह है और इनमें से कोई नहीं, तो वह हमारा क्या है, सर्वनाम है। वह हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। और जहां तक मुझे पता है कि आपको ये बीसों प्रश्न पूरी तरह से समझ में आ गए होंगे और आपको किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। बिल्कुल लेटेस्ट model paper है, इसी के अनुसार आपका पेपर आएगा। इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि बहुत सारी चीजें चेंज हुई हैं। आपको सर्वनाम से प्रश्न पूछा जाएगा, वाच्य से प्रश्न पूछा जाएगा, आपको तद और उसमत से प्रश्न पूछा जाएगा, वाक्य के रूप से प्रश्न पूछा जाएगा। तो ये सारी चीजें आप लोग समझ लीजिएगा। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि मैं डेली लाइव क्लासेज आपको प्रोवाइड करता हूं बिल्कुल फ्री में, तो अपने लाइव क्लास में भी आपके डाउट का सोल्यूशन कर दूंगा। तो यहाँ पे देखिएगा, इसके बाद आपका सामने आएगा वर्णात्मक प्रश्न, जिसमें आपको खंड ब लिखा रहेगा और यहाँ पे 50 नंबर का प्रश्न होगा। इसमें जो पहला प्रश्न आएगा आपको क्या करना है, संदर्भ सहित क्या करना है, यहाँ पे व्याख्या करना है। जैसे यहाँ पे देखिएगा पूछ रहा है पहला प्रश्न कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का आपको उत्तर देना है और यहाँ पे प्रत्येक प्रश्न दो नंबर का होगा, तीन प्रश्न यानी दो नंबर का होगा। जैसे यहाँ पे देखिएगा आपको कुछ लाइन दिया गया है, तो ये लाइन हमारा क्या है, मित्रता चैप्टर से लिया गया है, ठीक है ना। इसके जो लेखक है आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। जैसे आप देखिएगा यहाँ पे मित्रता शब्द लिखा हुआ है, तो आपको याद रखना है कि जो मित्रता चैप्टर होता है और ममता चैप्टर होता है, इसमें जनरली कहीं ना कहीं मित्रता और ममता शब्द आ जाता है, जिसको आसानी से आप लोग पहचान सकते हैं। तो इसको एक, एक बार पढ़ लीजिए, इसका सोल्यूशन भी मैं कराऊंगा। तो पहला कह रहा है कि उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो चलिए आपको बताते हैं भाई बेहतरीन तरीके से संदर्भ कैसे लिखा जाता है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले क्या करना है, जो भी पंक्तियां होगा उसका शुरू का कुछ शब्द और यहाँ पे अंत का कुछ शब्द आपको लिख के डैश कर लेना है और यहाँ पे आपको हेडिंग बनाना है संदर्भ। देखिए पे आपको पूरा नंबर तभी मिलेगा जब आप इस तरीके से लिखेंगे। जैसे देखिएगा हमने कैसे लिखा है, आपको लिखना है कि प्रस्तुत पंक्तियां प्रसिद्ध लेखक एवं हिंदी साहित्य के महान निबंधकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल। याद रखिएगा लेखक की कुछ आपको विशेषता बताना, आपको डायरेक्ट नहीं लिखना है कि रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखा गया, ऐसे आपको नहीं लिखना है। इन लेखक की क्या करना है, कुछ विशेषता आपको बताना है। जैसे आप सभी को पता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या है, एक निबंधकार है, तो इस प्रकार लिखना है। और यहाँ पे जब भी लेखक का नाम लिखिएगा, पाठ का नाम लिखिएगा, कलर चेंज कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पे देखिए हमने कलर को चेंज किया है और मैंने लिखा है द्वारा लिखित एवं हमारे पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित मित्रता नामक प्रसिद्ध निबंध से लिया गया। तो इस तरीके से लिखेंगे तभी जाके आपको पूरा का पूरा नंबर मिलेगा। तो बिल्कुल ये तरीका समझ लीजिए कि कैसे आपको गद्यखंड लिखना है, कैसे हिंदी लिखना है, कैसे आपको पाठ का नाम लिखना है, ये क्या होता है, काफी इंपॉर्टेंट होता है। इस तरीके से लिखेंगे, हाईलाइटेड करके लिखेंगे तभी आपको पूरा का पूरा नंबर मिलेगा। चलिए यहाँ पे आपको संदर्भ लिखना समझ में आ गया होगा, इसको देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर इस पूरे पेपर का सोल्यूशन का आपको पीडीएफ चाहिए, चाहे अन्य विषयों के model paper और वायरल पेपर का सोल्यूशन चाहिए, तो आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
यहाँ पे चलिए दूसरा प्रश्न आपसे पूछा हुआ है कि रेखांकित अंश की व्याख्या करिए। जैसे मैं आपको दिखाने की भी कोशिश करता हूँ, यहाँ पे देखिएगा आपको रेखांकित अंश दिखाई दे रहा होगा, इसकी क्या करना आपको व्याख्या करना है। तो चलिए इसका व्याख्या आपको करके बताते हैं। जैसे आपको हेडिंग बना लेना है रेखांकित अंशों की व्याख्या, ठीक है ना। आपको लिखना है कि निम्नलिखित पंक्तियों में लेखक कहते हैं। जब आप उस पंक्ति को पढ़ेंगे तो आसानी से आपको पता चल जाएगा कि उसमें क्या बताया गया है। तो यहाँ पे लिखा गया है कि वह कोई बात नहीं कि एक ही स्वभाव और रुचि के लोगों में मित्रता हो सकती है। समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। जो गुण हमें नहीं है, हम चाहते हैं कि कोई ऐसा मित्र मिल जाए जिससे वह गुण मिल जाए। तो यहाँ पे देखिएगा आपको बताया जा रहा है कि कोई जरूरी नहीं है कि अगर दो व्यक्तियों के स्वभाव क्या एक जैसे हैं तभी उनमें मित्रता होगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। विपरीत स्वभाव के हैं तब भी उसमें मित्रता हो सकती है। चूंकि क्या होता है, अगला जो चाहता है कि हमारा गुण क्या हो जाए उसमें चला जाए और उसका गुण क्या हो जाए हमारे में आ जाए। आई होप आपको यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे करना है आपको समझ में आ रहा होगा। देखिए आपको एक और प्रश्न दिखाई दे रहा होगा। ये प्रश्न कह रहा है कि लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित क्यों होते हैं। तो यहाँ पे क्या करना है, इसका भी उत्तर देना है। तो आपको बोर्ड एग्जाम में ना पहला प्रश्न तो सेम रहेगा, आपको संदर्भ लिखने के लिए बोलेगा। दूसरा प्रश्न कहेगा रेखांकित अंशों की व्याख्या करिए, और ये तीसरा प्रश्न आपको बदल सकता है। लेकिन याद रखना है कि मित्रता चैप्टर और ममता चैप्टर से क्या होता है, कोई ना कोई एक गद्यांश आपको देता है, तो आपको ये दोनों चैप्टर जरूर तैयार करना है, चूंकि आपको दो देगा। जैसे यहाँ पे अथवा करके एक और देगा तो आपको किसी एक का ही करना है। तो आप एकदम कंफर्म रहिए कि मित्रता चैप्टर और ममता चैप्टर से क्या होगा, कोई ना कोई गद्यांश आपको देखने के लिए मिलेगा। तो इस दोनों चैप्टरों को बढ़िया से तैयार करिएगा। हम ये तीसरा जो प्रश्न दिया गया इसका भी उत्तर आपको बता देते हैं। तीन नंबर हेडिंग बना लेना है और इसका उत्तर आपको लिखना है कि व्यक्ति में होने वाले कतिपय गुणों का अभाव उसे उस गुण से युक्त व्यक्ति की ओर आकर्षित करता है। यानी यहाँ पे सिंपल भाषा में अगर समझें तो दो व्यक्ति हैं और दोनों का गुण अलग अलग है, तो पहला व्यक्ति चाहेगा कि हम दूसरे व्यक्ति के गुणों को अपनाएं और दूसरा व्यक्ति चाहेगा पहले व्यक्ति के गुणों को अपनाएं। तो इस प्रकार क्या होता है, दोनों व्यक्तियों में क्या होता है, मित्रता हो जाता है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अगर आपको संदर्भ लिखना समझ में आ गया है, रेखांकित अंशों की व्याख्या करना समझ में आ गया तो एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे। चैनल पे यदि नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। चलिए आपको कराते हैं नेक्स्ट प्रश्न। यहाँ पे अथवा में भी एक दिया हुआ है तो आप इसको चाहें तो कर सकते हैं। आप लोग कमेंट सेक्शन में इसका संदर्भ मुझे बता दीजिएगा कि ये जो पंक्तियां लिया गया है किस चैप्टर से लिया गया है और इसके लेखक कौन है। फिलहाल आपको दूसरा प्रश्न दिखा रहे हैं। दूसरा प्रश्न आपको पद्य पे होगा, जैसे गद्य पे आधारित आपसे प्रश्न पूछा गया था उसी प्रकार आपको पद्य पे आधारित प्रश्न पूछेगा। ये भी छह नंबर का होगा। जैसे आपको दिया हुआ है कि दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का आपको उत्तर देना है, तो इसमें भी पहले संदर्भ पूछेगा, फिर रेखांकित अंश की व्याख्या करने के लिए बोलेगा और फिर उससे रिलेटेड एक और प्रश्न पूछेगा। जैसे आपको दिया गया चरण कमल बंदो हरि राई जाकी कृपा पंगु गिरी लांगो। आपको चलिए कुछ और पंक्तियां दिखाते हैं। कुछ और पंक्तियां भी आपको दिखाई दे रहा होगा। जैसे यहाँ पे आपको पहला पूछा है संदर्भ, तो चलिए इसका संदर्भ आपको बता देते हैं। तो कुछ इस तरह का आपको क्या करना है, पंक्तियों को लिख लेना और आपको हेडिंग बनाना है संदर्भ। संदर्भ कैसे लिखना है देख लीजिए। आपको लिखना है कि प्रस्तुत पंक्तियां प्रसिद्ध कवि सूरदास द्वारा रचित एवं हमारे पाठ्य पुस्तक काव्य संकलन में पद शीर्षक से लिया गया है। यानी इसके जो आपके कवि है सूरदास जी हैं और ये काव्य है उसका जो टाइटल है, शीर्षक है, वो पद है। तो इस प्रकार आपको लिखना है। देन इसके बाद से आपको पूछेगा कि रेखांकित अंशों की व्याख्या करिए, तो रेखांकित अंश आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे मैं व्याख्या भी आपको करके दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे आपको हेडिंग बनाना है रेखांकित अंशों की व्याख्या, और आपको लिखना है कि प्रस्तुत पद्यांश में कवि सूरदास अपने आराध्य श्री कृष्ण के कमल के समान सुंदर चरण की वंदना करते हुए कह रहे हैं कि अगर मेरे कृष्ण की कृपा हो जाए तो लंगड़े भी पर्वत लांग जाएंगे, अर्थात पार कर सकते हैं, और अंधे को सब कुछ दिखाई देने लगा। तो ये क्या कर रहे हैं, श्री कृष्ण के गुणों की, उनके महिमा का क्या कर रहे हैं, बखान कर रहे हैं इस पंक्ति में। तो सिंपल अपनी भाषा में क्या करना आपको लिख देना है। तो देखिए एक प्रश्न और पूछा हुआ कि उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है, तो चलिए आपको बता देते हैं कि भाई उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है। तो लिख लेना है कि निम्नलिखित पंक्तियों में रूपक अलंकार है। जो पंक्ति आपको दिया गया इसमें क्या है, रूपक अलंकार है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए आपको बताते हैं प्रश्न नंबर तीन आपके सामने क्या आएगा। देखिए आपको अथवा करके देगा, मतलब दो यहाँ पे पद्यांश देगा, किसी एक का क्या करना आपको उत्तर देना है। तो मैंने पहले वाले का करा दिया, दूसरे वाले का उत्तर आप लोग कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। आपको जो तीसरा प्रश्न देगा यहाँ पे संस्कृत से देगा, और संस्कृत का पहले आपको गद्यांश देगा, देन उसके बाद से आपको पद्यांश देगा, और यहाँ पे बोलेगा कि जो गद्यांश दिया गया इसका क्या करना आपको हिंदी में अनुवाद करना है संदर्भ सहित। ये पांच नंबर का प्रश्न आएगा, इसमें भी आपको दो देगा। जैसे देख सकते हैं आपको ऐसा नगरी दिया गया है, मानव जीवन से दिया गया है। तो मैं पहले वाले का आपको करा देता हूं। सबसे पहले आपको संदर्भ बताऊंगा, उसके बाद से आपको हिंदी में अनुवाद बताऊंगा। आपको क्या करना है, पेपर में सबसे पहले जो पंक्तियां हैं उनका कुछ शब्द आपको लिख लेना है ऊपर, और आपको हेडिंग बनाना है संदर्भ। इसमें कोई कवि या लेखक नहीं होता है, तो सिंपली आपको लिख लेना है कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड, आपको यहाँ पे लिखना है कि संस्कृत खंड के वाराणसी पाठ से या लिया गया है। तो इस चीज को आपको सिंपली लिख लेना है, इसमें किसी लेखक या कवि का नाम नहीं लिखना है। इसके बाद से आपको हेडिंग बनाना है हिंदी में अनुवाद, और देखिएगा इसका जब पढ़ेंगे तो आपको यह अर्थ निकलेगा कि यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा की केंद्र स्थली है। इसी से संस्कृत साहित्य और संस्कृति का क्या हुआ है, प्रकाश सभी जगह फैला है। मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहाँ आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया था। से इतना प्रभावित हुआ कि उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में कराया। तो यही क्या हो जाएगा, इसका हिंदी में अनुवाद हो जाएगा। I hope आप लोग मुझसे बेहतरीन आप लोग लिख सकते हैं। अगर आपको बता दिया कि कैसे आपको संदर्भ लिखना है, कैसे हिंदी में अनुवाद करना है, इसमें आपको अथवा करके दिया हुआ, तो इसका संदर्भ आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता देंगे। इसके बाद से देखिए जो चौथा प्रश्न होगा ये भी पांच नंबर का होगा, और इसमें आपको क्या करना है याद रखिएगा, यहाँ पे आपको श्लोक देगा जिसे हम लोग पद्यांश कहेंगे, इसका भी क्या करना है, संदर्भ लिखना और हिंदी में अनुवाद करना है। तो यहाँ पे देखिएगा आपको दो दिया गया है, तो इस पहले वाले का आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि संदर्भ क्या होगा। फिलहाल दूसरा वाला मैं करा रहा हूं, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया वाला बहुत बारी पूछा गया है, तो चलिए इसका मैं संदर्भ आपको बता देता हूं, देन उसके बाद से इसका अर्थ भी बता दूंगा। तो यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, जो पंक्तियां हैं उसमें का कुछ शब्द आपको लिख लेना है ऊपर, और आपको हेडिंग बनाना है संदर्भ। संदर्भ कैसे लिखना है कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के भारतीय संस्कृति पर से लिया गया है, ऐसे सिंपली आपको लिख लेना है। और यहाँ पे हेडिंग बनाना है हिंदी में अनुवाद। अनुवाद लिखना है कि सभी सुखी होवें, सभी सभी रोग मुक्त रहें, सभी मंगलमय घटनाओं के साक्षी बने और भी दुख का भागी न बनना पड़े। तो यही क्या हो जाएगा, इसका हिंदी अनुवाद हो जाएगा। I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा। चलिए आपको नेक्स्ट प्रश्न कराते हैं। लेकिन चौथा प्रश्न के बाद से आपके सामने आएगा पांच नंबर का प्रश्न, जो कि तीन नंबर का होगा। इसमें बोलेगा कि अपनी पठित खंड काव्य के आधार पर प्रश्नों में से किसी एक का आपको उत्तर देना है, यानी जो भी आपके जिले में खंड काव्य चलता होगा उसका क्या करना, आपको उत्तर देना है। तो आपको दो प्रश्न देगा, किसी एक प्रश्न का उत्तर देना और आपको तीन नंबर मिलेगा। तो अलग अलग जिलों में क्या होता है, अलग अलग खंड काव्य चलता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको मैं खंड काव्य दिखाता हूँ। विष्णु देख सकते हैं बहुत सारा खंड काव्य दिया है, जैसे मुक्तिदूत है, ज्योति ज्वार है, मेवाड़ मुकुट है, अगर पूजा है, जय सुभाष है, मातृभूमि के लिए है, कर्ण है, करमवीर भरत है, तुमुल है। तो इस प्रकार क्या है, बहुत सारा क्या होता है खंडकाव्य होता है। लेकिन अलग अलग जिलों में क्या होता है, अलग अलग खंडकाव्य चलता है। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि आपके जिले में कौन सा खंडकाव्य चलता है। मैं तो बिलोंग करता हूं कुशीनगर जिले से और मेरे जिले में क्या होता है, मेवाड़ मुकुट चलता है। दो प्रश्न दिया है, किसी एक का आपको उत्तर देना है। तो आपके जिले में जो भी होगा उसको तैयार कर लीजिए। वैसे अधिकतर पूछा जाता है जो भी नायक होते हैं उस खंडकाव्य को उनका चित्रण पूछता है, या तो आपको जो आपका खंडकाव्य उसका सारांश पूछ लेता है। तो आपको करना है आपके जिले में जो भी खंडकाव्य चलता है उसका सारांश आप लोग तैयार कर लीजिएगा और नायक का चरित्र चित्रण तैयार कर लीजिएगा। बिल्कुल आसानी से यहाँ पे आपको तीन नंबर मिल जाएगा। प्रश्न नंबर छह जो होगा इसमें क और ख आएगा और यहाँ पे क्या करना है, क में आपको लेखक का जीवन परिचय लिखना है और ख में आपको कवि का जीवन परिचय लिखना है। तो आप दिया जाएगा किसी एक का लिखना है। जैसे यहाँ पे दिया गया है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का, जयशंकर प्रसाद का, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। तो इन तीनों को आप लोग तैयार कर लीजिएगा। मैंने क्या किया, जीवन परिचय लिखना आपको बता दिया है। और यहाँ पे ख में देखिएगा आपको पूछा गया है गोस्वामी तुलसीदास, सुमित्रा नंदन पंत और महाकवि सूरदास का, तो इसको भी तैयार कर लेंगे। और आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि आपको जीवन परिचय तैयार है कि नहीं तैयार है। देखिएगा सात नंबर का जो प्रश्न आपका आएगा बोर्ड पेपर में, इसमें आपसे पूछेगा एक श्लोक, लेकिन यहाँ पे जो प्रश्न पत्र में आया होगा उसे आपको नहीं लिखना है। आसानी से आप लोग कोई भी श्लोक लिख सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा आठ नंबर का जो प्रश्न होगा आपको संस्कृत में उत्तर देना होगा। जैसे यहाँ पे आपको चार प्रश्न देगा, किसी दो का आपको उत्तर देना है। जैसे पहला पूछा हुआ है कि भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, तो नेक्स्ट प्रश्न नेक्स्ट प्रश्न आपको दिया गया है पुरु राजा को आसित, और प्रश्न दिया है तो चार आपको देगा, कोई दो ही प्रश्न का आपको उत्तर देना है, तो दो का मैंने करा दिया। नौ नंबर का जो प्रश्न होगा आपका सात नंबर का प्रश्न आएगा और यहाँ पे आपको निबंध लिखना होगा। जैसे आपको इंपॉर्टेंट निबंध दिखाई दे रहा है, वायरल मॉडल पेपर में पूछा गया पर्यावरण संरक्षण के उपाय पर, आतंकवाद कारण और निवारण पे पूछा गया, जनसंख्या का लाभ और हानि पे पूछा गया, नारी सशक्तिकरण पूछा गया है। तो इसको आप लोग तैयार कर लिए। ऑलरेडी मैंने बताया कि कैसे आपको निबंध लिखना है, मेरे चैनल को एक बार विजिट करिएगा। और जो लास्ट प्रश्न आएगा यहाँ पे आपको क्या करना है, एप्लीकेशन लिखना है, यानी प्रार्थना पत्र लिखना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको दो दिया हुआ है, तो मैं यहाँ पे दूसरे वाले का दिखा देता हूं कि कैसे आपको लिखना है। दिखा देता हूं कि इस तरह से क्या करना, आपको पत्र लिख लेना है। जब भी ऐसा आपके सामने आए तो कुछ इस तरह से क्या करना, आपको पत्र लिख लेना है। पूरा मैं यहाँ पे लगा देता हूं, आप लोग देख सकते हैं। इसका अगर पीडीएफ आपको चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में हमारे ग्रुप को ज्वाइन करेगा। और जहां तक मुझे पता है कि आपको समझ में आ गया हो कि hindi ka paper कैसे आएगा, और किस किस प्रश्नों को क्या करना आपको तैयार करना है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर यदि नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।